नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अभी एग्जिस्टिंग Labor Laws और कोड ऑन वेजेस में क्या अंतर है, कौन से बड़े बदलाव अभी एग्जिस्टिंग Labor Law में हुए हैं जिससे कि जाके बना है ये code on Wages Act। तो दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि code on Wage Act में कौन-कौन से labor Law को रखा गया है, एग्जिस्टिंग Labor Law को। तो इसमें चार labor Law रखे गए हैं। सबसे पहला labor Law है इसमें मिनिमम वेज एक्ट 1948, दूसरा है पेमेंट ऑफ वेज एक्ट 1936, तीसरा है पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट 1965 और चौथा सबसे लास्ट है इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट 1976। तो इन चारों एक्ट को मिला के ये code of wage act बनाया है। और इसमें क्या अंतर है, इन चारों में अभी क्या रिक्वायरमेंट है और आगे जाके क्या रिक्वायरमेंट होगी, तो हमने आज की वीडियो में जानने की थोड़ी कोशिश की है। तो एग्जिस्टिंग में अभी जो रजिस्टर हमें बनाने पड़ते हैं वो इन चारों एक्ट के तहत हमें लगभग 10 रजिस्टर बनाने पड़ते हैं। तो 10 कैसे? सबसे पहला मिनिमम वेज में 4, पेमेंट ऑफ वेज में 2, पेमेंट ऑफ बोनस में 3 और इक्वल रेम्यूनरेशन में 1। तो टोटल मिला के 10 रजिस्टर बनाने पड़ेंगे। लेकिन आपको जाके बहुत जान के बहुत खुशी होगी कि आगे जो कोड ऑन वेजेस है इसमें रिक्वायरमेंट जो है वो टोटल 2 ही रजिस्टर की, तो 10 की जगह आपको सिर्फ 2 ही रजिस्टर मेंटेन करने होंगे। पहला रजिस्टर फॉर्म 4 और दूसरा रजिस्टर फॉर्म 1। इनके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए हम अपनी दूसरी वीडियो बनाएंगे। इससे आज के टॉपिक में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो रिटर्न्स हमें अभी एग्जिस्टिंग तौर पे अलग-अलग एक्ट के तहत अलग-अलग रिटर्न्स, लगभग 4 रिटर्न हमें साल में फाइल करनी होती है लगभग एवरेज तौर पे। बट आगे जाके ये सिर्फ चारों को एक में ही क्लब करके और एक रिटर्न से ही काम चल जाएगा। तो इसमें भी हमारे जो एम्प्लॉयर है और हमें बहुत ही फ़ायदा होगा, हमारे टाइम की बचत होगी, हमारी मशक्क़त की बचत होगी, एनर्जी की बचत होगी। और सबसे बड़ी जो चीज़ जो ये है कि इसमें जो पेनल्टी क्लॉज था उसको थोड़ा और सख्त कर दिया गया है ताकि इस लॉ को अच्छी तरह एग्जीक्यूट किया जा सके, इसका पालन करवाया जा सके। तो अभी जो इन लॉज में देखें तो पाँच सौ रुपये से लेके और बीस हज़ार रुपये तक के फ़ाइन का प्रावधान है और छः महीने से लेके एक साल तक की सज़ा का भी प्रावधान है। बट जो कोड ऑन वेजेस है इसमें थोड़ा सख्त नियम रखे गए हैं जिसमें लगभग एक लाख रुपए तक का इसमें फ़ाइन हो सकता है और छः महीने से लेके और तीन साल तक की सज़ा भी हो सकती है।